सिर्फ दो बार लगा लो हाथ पैर कमर दर्द या पुराने से पुराना घुटनों का दर्द भी हो जाएगा जड़ से खतम नमस्कार दोस्तों आप से भी का हमारे चैनल पर स्वागत हैं दोस्तों आज हम आपको एक ऐसा तेल बना कर दिखाएंगे जिसका प्रियोग यदि आप दो बार भी कर लेते हैं जहां पर आपको दर्द रहता है तो वो दर्द देखना चुटकियों में कैसे गाइप हो जाएगा सिर्फ दो बार के प्रियोग से ही आपको फर्क नजराएगा चाहे वो कितना ही पुराने से पुराना दर्द ही, क्यों ना हो दोस्तों ये एक कमाल का नुस्खा है, बहुत ही असरदार तेल है जो आज हम बना रहे हैं, इसे आप दोसों घर पर बना कर रख सकते हैं कभी भी जूर्द पड़ सकती है अगर आपको कहीं पर दर्द नहीं है फिर भी मैं चाहूंगी कि आप सब इसको बनाकर घर पर रखें और जब भी जूर्द पड़े तो इस तेल की मालिश जूरूर करें अक्सर क्या होता है हमें चोट बगारा लग जाती है या दर्द रहता है जोडो में दर्द रहता है या चोट के कान दर्द रहता है हड़ी में दर्द रहता है या कहीं पर भी चोट के कान सूजन आ जाती है वहाँ पर दर्द रहता है तो यह जो तेल है ना हर दर्द में आपक गठिया बाई ही क्यों ना हो, गठिया में जोडो का दर्द रहता है, तो चाहे वो भी क्यों ना हो, आप इस तेल की मालिश घर पर इजिली कर सकते हैं, मालिश का भी तरीका हम आपको बताएंगे, चलिए बना लेते हैं देर ना करते हुए आज का तेल, आज के तेल के लिए दोस्तो हमें इस तरह से चाहिए मेथी दाना, मेथी दाना सभी के घर में उपलब्ध होता है, खास कर खाने में हम इसका प्रियोग करते हैं, दोस्तो जो मेथी दाना होता है ना, इसमें दर्दो को हरने की गुण पाय जाते हैं, दोस्तो मेथी दाने का प्रियोग करके आप अपनी health को सुधार सकते हैं काफी सारी problems होती है हमारी health के relative उनको रोक सकते हैं मेथी दाने में कहीं तरह के polyphenols पाय जाते हैं जो की वजन कम करने में भी कारगर है साथ ही साथ दोस्तो इस से आपके शरीर में जो fat जमा होता है वो भी खतम हो जाता है ये आप मेथी का सेवन करते हैं लेकिन हम यहाँ मेथी दाने से तेल बना रहे हैं क्योंकि मेथी में iron होता है भरपूर मातरा में calcium होता है phosphorus, anti-inflammatory गुण और anti-oxidant गुण पाय जाते हैं दोस्तो इदने सारे गुण होने की वज़े से जो मेथी है वो हमारे दर्दों को हरने की शक्ती रखता है तो आप इस तरह से मेथी दाना ले मेथी दाना मैंने लेना है एक चम्मस से भी थोड़ा सा कम तो इस तरह से दोस्तो आप एक डोरी में मेथी दाना को डाल लीजिए मेथी जहां तक हो पीले रंग की ही आपने लेनी है कई बार हम पुरानी मेथी ले लेते हैं तो वो इतना असर नहीं करती तो आपने मेथी पीले रंग की ही लेनी है तो पहला इंग्रीडियन्ट तो रहा हमारा मेथी दाना अगली चीज हम ले रहे हैं दोस्तो ये है अजवायन अजवायन भी दोस्तो हर घर में प्रियोग की जाती है खाने में इसका बहुत प्रियोग किया जाता है जब हम किसी खाने में इसको डाल देते हैं तो बाइबादी से दूर रहते हैं खाने में भी इसका प्रियोग करना चाहिए और तेल बनाने में दोस्तो हम इसका पिर्योक कर रहे हैं एक चमच आपने लेना है अजवायन, अजवायन दोस्तों आप जहां तक हो सके, देसी ही ले क्योंकि जो मोटे बली अजवायन होती है वो इतना असर नहीं दिखाती जितना ये देसी बली दिखाती है इसमें दोस्तों काफी घुन पाये जाते हैं अजवायन में दोस्तों हमारे पेट को ठीक करने की भी शक्ति रहती है और जो भी हमें दर्द बगारा होता है जोडों का दर्द उनको ये ठीक कर देते हैं गठिया में भी दोस्तों आप इस तेल को बना कर घर में रख सकते हैं तो इस तरीके से आपने लेनी हैं आजवायन, आजवायन का हम एक चमच ले रहे हैं इंग्रीडियन्ट आप ध्यान से देखें कि कितनी कितनी मात्रा में मैं ले रही हूँ इतनी ही मात्रा में आपने लेने हैं सारे इंग्रीडियन्ट और ये रही दोस्तों लहसुन, लहसुन को भी हम सभी जानते हैं लहसुन में बहुत सारे गुण पाये जाते हैं जिससे हमारे दर्दों को ये हर लेती है लेसुन जो होती है हडियों और गठिया के लिए बहुत ही बैतर है कॉलेस्टोल भी आप इससे कम कर सकते हैं और भी काफी सारे फाइदे मिलते हैं हमें लेसुन से इसमें दोस्तों सिर्फ गंदी स्मेल है उसके अलावा दोस्तों इसमें गुण ही गुण है तो इस तरीके से आपने 5-6 कलियां लेसुन की लेनी है इनको छील लेना है अच्छे से छील कर ही आपने इसको यूज करना है और छील कर दोस्तों इस तरह से आपने चाकू से ये काट लेनी है थोड़े छोटे छोटे पीस इसके कर ले अब अगली चीज हम ले रहे हैं ये है अदरक अदरक भी गुणों का भंधार होता है खाने में भी हम इसका यूज करते हैं और तेल बनाने में भी हम इसका यूज कर रहे हैं आपने लेना है एक इंच अदरक का टुकड़ा उसको छील ले या फिर बिना छीले भी आप ले सकत और इसको छोटी चोटी टुकड़ों में काट ले. अब ये सारी चीज़े एक जगा हो गई. ये कटोरी में डाल दी है और लेंगे यहाँ पर ये है कच्ची हलदी. हलदी दोस्तों, अगर आपके पास कच्ची नहीं है, तो आप दोस्तों, जो खाने में यूज करते हैं हम साब के पास ये वाली हल्दी ना हो तो आप जो घर में खाना मनाते हैं जिससे उसका यूज कर सकते हैं हल्दी में भी काफी गुन पाय जाते हैं जिससे हमारी हडिया मजबूत रहती है खाने में भी बढ़िया है हल्दी और लगाने में भी पहुत ही बढ़िया है चोट घाओ कहीं पर भी है आपका ठीक कर देती है हलदी हातों पैरों में दर्ध है कहीं पर भी बोड़ी में पें है उसको यह हर लेगी तो इस तरीकर से आप ने ये भी गटोरी में डाल देनी है इसके भी छोटे छोटे पीस कर ले। अब आपने इसमें मिलाने है चार से पांच लोंग, लोंग में भी दोस्तों जोडों का दर्द हरने की शक्ति होती है, अब क्या करना है लेना है आपने एक छोटा सा पैन, ये बड़ा भी ले सकते हैं, तो मैंने ये पैन में डाल दी है, सारी चीजे एक साथ डाल दी है, और डालेंगे हम एक वो चीज जिससे आपकी जो ये ओश्दी बनेगी ना कमाल की बनेगी, और आपके बोड़ी के सारे दर्द वो खतम हो जाएंगे, जब आप इस मुस्खे को बनाएंगे, ये है दोस्तों सरसो का तेल, सरसो का तेल जो होता है बहुत ही बेनिफिटिड है, हम तो कुल मिला कर ये तेल जो है बहुत ही बढ़िया है, इस तरीके से दोस्तों आपने सरसो का तेल लेना है, ये मैं आधा कप ले रही हूँ तेल, आप चाहे तो इसको ज़्यादा मातरा में भी बना कर रख सकते हैं, और यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास सरसो का तेल तब आपने तील का तेल यूज कर लेना है, तील के तेल से भी आपको इतने ही फायदे मिलेंगे जितने की सरसो के तेल से, सरसो का तेल दोस्तों आपने शुद ही लेना है, मिलावटी तेल बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप मिलावटी तेल ले लेंगे, तो आपको फायदा नहीं होगा आपके जोडों का दर्द उतना नहीं ठीक होगा जितना की इस तेल से होगा तो ये सारी चीज़े मैंने मिला दी है और इसको रख देते हैं गैस पर गैस पर आपने गैस को बिल्कुल सिम कर देनी है और सिम गैस पर इसको पकाना है दस से पंदरा म आपको बिल्कुल आसानी से लग जाएंगे Working seem gas पर हम इसको पकाएंगे इससे क्या को और ज्यादा शक्ति शाली बना देगा यह दोस्तो एक छोटा सा जैफल लेकिन हम इसको पूरा नहीं डालेंगे सिर्फ जरा सा डालेंगे जिसे दो चुटकी आप घीस ले और इसको डालें इसका भी आर्क तेल में आ जाएगा ना आपके जोडों का दर्द देखना कैसे फटा-फट से गायप हो जाएगा तो इस तरीके से आपने ये तेल पकाना है इसको पकाते रहे बस सीम गैस पर जब ये पक जाएगा ना तो इस तरह से हो जाएगा सारी चीजे इस तरह से रोष्ट सी हो जाएंगे अंदर अब दोस्तों ये तेल बंच चुका है गैस को बंच कर देते हैं अभी आपने सारी चीजे निकालनी नहीं है तेल में से, अभी इसको रहने दें क्योंकि ठोड़ी देर और पकता रहता है तेल जब तक कि जो सारी चीज़े डाली है हमने यो थोड़ी सी डाख सी ना हो जाए जब थोड़ा डाख कलर हो जाए तो समझना आपका तेल बन चुका है तो इस तरीके से तेल आपने बनाना है और इसको छान कर रख लेना है किसी कटोरी में किसी बरतन में जहां पर भी आप रखना चाहते हैं तो इस तरीके से आपने ये तेल बनाना है अब आई मालिश की बारी, मालिश आपने कैसे करनी है और कितनी बार करनी है दिन में दोस्तो आप मालिश तीन बार करें जैसे कि सुभे, दोपैर को और शाम को यह फिर चार बार भी कर सकते हैं, आपको फाइदा ही मिलेगा अगर आपके जोडों में ज़्यादा दर्ध है तो चार बार इसकी मालिश करें और अगर कम दर्ध है तो आप दो बार इसकी मालिश करें जैसे सुभे और शाम कर सकते हैं और उसके बाद सीखाई करें जहां पर भी आपको दर्द है तो इस तरीके से जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ इस तरीके से आपने मालिश करनी है उस जगा की जहां पर आपको दर्द है गुड़नों में दर्द है कंधे, कलाई, कमर, उंगलियों में, बाज्यू में, जहां पर भी दर्ध है, वहां कि आपने इस तरह से मालिश करनी है, और मालिश आपने 10 से 15 मिनिट करनी है, जरूर, हलके हलके हाथों से मालिश करते रहे, ताकि सारा तेल अपजोग हो जाए, जहां पर आप लगा रहे हैं, और उसके बाद दोस्तों आपने सिकाई करनी है, देखना आपको कितना फायदा मिलेगा, बहुती जबर्दस फायदा मिलेगा, और दोस्तों इस तेल का कोई भी साइड फैक्ट नहीं होगा, क्योंकि ये हमने घर के चीज़ों से ही बनाया है, कोई भी side effect आपको नहीं होगा तो आप बेजी ज़की सेल को बना सकते हैं और मालिश कर सकते हैं जादा दर्द में आप 4 बार मालिश करें और कम दर्द में आप 2 बार मालिश करें आप देखना 2 बार ही मालिश करने से आपको कितना फर्क नजराएगा और वैसे ही ये तेल आप घर पर बना कर रख सकते हैं जब भी आपको जूर्द लगे तब आप इसका यूज कर सकते हैं तो दोस्तों कैसे लगी आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेमिडी के साथ तब तक धन्यवाद